Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली द्वारा दी गई नाइन्थ क्लास की गणित सब्जेक्ट की वर्कशीट नंबर सात को डिस्कस करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए करते हैं वर्कशीट नंबर सात, बहुपद Polynomials. मीना, राजू, अगर मैंने पाँच पेंसिल पंद्रह रुपए की खरीदी तो क्या तुम एक पेंसिल की कीमत बता सकते हो? पाँच पेंसिलें खरीदी हैं पंद्रह रुपए की। तो राजू कहता है शायद तीन रुपये या फिर तीन पॉइंट पचास रुपये। मीना, चलो यहाँ हम एक पेंसिल की कीमत को एक चिन्ह से दर्शाते हैं जैसे x। अब पाँच पेंसिलों की कीमत होगी पाँच एक्स। यहाँ पर हमने एक चिन्ह ले लिया है x, तो पाँच पेंसिलों की कीमत हो जाएगी पाँच एक्स, जिसे पंद्रह के बराबर रखना है। तो पाँच एक्स में पाँच को किस अंक से गुना करें कि हमें पंद्रह मिल जाए? तो राजू कहता है तीन। जी हाँ, अगर हम पाँच को तीन से गुना करेंगे तभी हमें पंद्रह मिलेगा, तो पाँच तिये पंद्रह। मीना, यानी पाँच गुना एक्स में एक्स की जगह तीन, इसका मतलब एक पेंसिल की कीमत तीन रुपये हो गई। अच्छा राजू, यदि पाँच पेंसिलों की कीमत पचास रुपये होती तो? पहले देखिए पाँच पेंसिलों की कीमत थी पंद्रह रुपये, अब पाँच पेंसिलों की कीमत है पचास रुपये। तब तो पाँच गुना एक्स को पचास के बराबर रखना होगा। तो बच्चों हमें सोचना है कि एक्स को हम किस नंबर की जगह रखें, एक्स की जगह हम कौन सा नंबर रखें कि पचास आ जाए। तो एक्स की जगह हमें क्या लेना पड़ेगा, दस लेना पड़ेगा, क्योंकि पाँच गुना दस बराबर पचास होता है। तो मीना कहती है बिल्कुल राजू, इसी तरह स्थिति बदलते जाने पर x का मान बदलता रहेगा। इन चिन्हों x, y, z आदि जिनको अज्ञात संख्याओं के स्थान पर प्रयोग किया जाता है को हम चर कहते हैं, और स्थायी मान जैसे पाँच, पंद्रह आदि इनको हम अचर कहते हैं। यहाँ पर हमने दो नए वर्ड्स पढ़े हैं, पहला है चर और दूसरा है अचर। तो चर कौन से होते हैं बच्चों? चर होते हैं वेरिएबल्स, मतलब जैसे x, y, z, t, p, q, r। और स्थायी मान मतलब कांस्टेंट वैल्यूज जैसे पाँच, दस, पंद्रह कुछ भी हो सकता है। तो वेरिएबल्स होते हैं एक्स, वाई, जेड और अचर होते हैं कांस्टेंट नंबर। चर और अचर को मिलाकर बीजीय व्यंजक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन बनाए जाते हैं। अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस बीजीय व्यंजक कौन से होते हैं? जिनमें चर और अचर दोनों मिल जाते हैं, दोनों से मिलकर जो एक्सप्रेशन बनती है उसे हम अलजेब्राइक बीजीय व्यंजक कहते हैं।
जैसे फोर एक्स प्लस सेवन, देखिए इसमें फोर एक्स एक चर वैल्यू है और सेवन एक कांस्टेंट नंबर है। थ्री वाई माइनस ट्वेंटी चर भी है और अचर भी है। Four x square minus three x y चर भी है और अचर भी है। यहाँ पर चर कौन से हैं? एक्स और वाई, और अचर कांस्टेंट नंबर कौन से हैं? फोर और माइनस थ्री। बीजीय व्यंजक में एक या एक से अधिक पद हो सकते हैं। देखिए, जैसे जितनी भी अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस होती हैं उनमें एक या एक से अधिक पद हो सकते हैं। जैसे फोर एक्स प्लस फाइव में कितने पद हैं? दो पद हैं, फोर एक्स और फाइव, यह दो पदों को मिलाकर बनाई गई है। अगला है seven x y minus five x, इसमें भी दो पद हैं, सेवन एक्स वाई और दूसरा है फाइव एक्स। अगर हम वेरिएबल्स की बात करें तो यहाँ पर दो वेरिएबल्स हैं, एक्स और वाई, और अगर कांस्टेंट नंबर की बात करें तो यहाँ पर दो कांस्टेंट है, सेवन और माइनस फाइव। तो इन दोनों को मिलाकर क्या बन गया? एक बीजीय एक्सप्रेशन, जब अलजेब्राइक एक्सप्रेशन बनाई गई है। एक या एक से अधिक पदों वाले बीजीय व्यंजक जिसके चरों की घातांक एक पूर्ण संख्या होती है उन्हें हम बहुपद कहते हैं। सबसे ऊपर हमने पढ़ा था बहुपद, Polynomials. यह जो वर्कशीट है हमारी वो Polynomials की है कि पोलिनोमियल किसे कहते हैं। तो जितनी भी बीजीय व्यंजक हैं जिसमें चरों की वैल्यू मतलब वेरिएबल्स की जो घात है, पावर है, वो एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए। पूर्ण संख्या कौन सी होती है बेटा? जैसे ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर, पूरे के पूरे नंबर्स ये सारे होल नंबर्स कहलाते हैं। तो जिसमें उनके वेरिएबल्स की घात, वेरिएबल्स की पावर एक होल नंबर हो, वो बहुपद कहलाएँगे, Polynomials कहलाएँगे। और जिसमें उनके वेरिएबल की घात होल नंबर नहीं होती वो बहुपद नहीं कहलाते। जैसे four x plus three y, यहाँ पर चेक कीजिए x की घात कितनी है? एक, और y की घात मतलब y की पावर कितनी है? एक, जो कि होल नंबर है, तो यह क्या है? एक बहुपद है। थ्री एम एन, इसमें चेक कीजिए m की पावर कितनी है? वन, n की पावर कितनी है? वन, तो यह भी क्या है? एक बहुपद है, पोलिनोमियल है। P Q R S, P plus Q plus R plus S, यहाँ पर चार वेरिएबल्स हैं तो हमें चारों वेरिएबल्स की पावर को चेक करना होगा। P की पावर वन, Q की पावर वन, R की पावर वन और S की पावर भी वन है, तो यह भी क्या है? एक बहुपद है, Polynomials है।
ऐसे बहुपद जिनमें सिर्फ एक ही चर होता है उन्हें हम एक चर वाले बहुपद कहते हैं, Polynomials इन वन वेरिएबल्स। देखिए जैसे यहाँ पर है x cube plus two x square plus four x minus two, पूरी की जो पूरी इक्वेशन है हमारी वो x में है, वो पूरी x वेरिएबल में है, तो ये क्या कहलाएगा? Polynomials इन वन वेरिएबल। यहाँ पर सिर्फ एक ही वेरिएबल है। और टी स्क्वायर प्लस एट यह भी क्या है? वन वेरिएबल है। Three y square plus five y plus seven यह भी क्या है? वन वेरिएबल पोलिनोमियल है। वन वेरिएबल तो आपको पता लग गया कि सिर्फ उसमें एक ही वैल्यू, एक ही वैल्यू होगी, मतलब एक ही एक्स वाई जेड में से सिर्फ एक ही नंबर होगा। और पोलिनोमियल चेक करने के लिए हमें क्या चेक करना है? हमें उस वेरिएबल की पावर को चेक करना है। देखिए यहाँ पर x की पावर तीन है, x की पावर दो है, x की पावर एक है, x की पावर ज़ीरो है, तो पूरा का पूरा क्या है? यह पोलिनोमियल है। T की पावर दो है, यहाँ पर t है ही नहीं, तो यहाँ पर क्या है? ये पोलिनोमियल है। Y की पावर दो है, y की पावर एक है, प्लस सात y की पावर ज़ीरो है, तो ये भी क्या है? एक पोलिनोमियल है। आगे हम चेक करते हैं, क्या दो चार माइनस सात भी बहुपद हैं? हाँ, ऐसे बहुपदों को अचर बहुपद मतलब कांस्टेंट पोलिनोमियल कहते हैं। इनमें देखिए कोई भी वेरिएबल नहीं है, तो इन्हें हम क्या कहेंगे? कांस्टेंट पोलिनोमियल कहेंगे। परंतु ज़ीरो को हम क्या कहते हैं? ज़ीरो पोलिनोमियल कहते हैं। चलिए अब प्रयास करते हैं, इनमें से जो बहुपद हैं हमें उन पर सर्कल लगाना है, उन पर हमें टिक करना है। पहला है x की square root of x plus two. यहाँ पर पहले हमें इनकी पावर को चेक करना है। x की घात कितनी है यहाँ पर? x की पावर एक बटा दो है, क्योंकि स्क्वायर रूट का मतलब होता है वन बाय टू। क्या वन बाय टू एक होल नंबर है? नहीं, तो इसीलिए यह बहुपद पोलिनोमियल नहीं है। समझ में आया आपको यह बहुपद क्यों नहीं है? यहाँ पर x की जो पावर है वो एक बटा दो है और एक बटा दो एक होल नंबर नहीं होता। होल नंबर होते हैं पूर्णांक, मतलब ज़ीरो, वन, टू, थ्री, फोर आदि। अगला है t square plus five t minus one. T की पावर को चेक करते हैं, टी की पावर दो, टी की पावर एक, यहाँ पर टी नहीं है मतलब टी की पावर ज़ीरो है, तो यह भी क्या है? एक बहुपद है, मैंने इसको टिक कर दिया है। अगला है root three x square minus two x. यहाँ पर आपको रूट थ्री को चेक नहीं करना कि तीन की पावर एक बटा दो है, आपको x की पावर को चेक करना है। जितने भी वेरिएबल्स होते हैं हमें उन वेरिएबल्स की पावर को चेक करना पड़ता है। वेरिएबल की पावर x कितनी है? दो। यहाँ पर वेरिएबल x की पावर कितनी है? एक, तो यह भी बहुपद होगा, मैंने इसे टिक कर दिया है।
अगला है आठ। अभी हमने ऊपर पढ़ा था क्या दो चार माइनस सात बहुपद हैं? हाँ, ये कौन से बहुपद कहलाते हैं? कांस्टेंट पोलिनोमियल कहलाते हैं। तो आठ क्या कहलाएगा? कांस्टेंट पोलिनोमियल, अचर बहुपद कहलाएगा। अगला है one minus root two x. Same है बेटा क्वेश्चन, सिर्फ x की पावर को चेक कीजिए, x की पावर वन है तो ये बहुपद है, पोलिनोमियल है। T minus one by t, पहले इस t को हम अलग अलग करते हैं, इस t के साथ अलग हो जाएगा t by t minus four by t, t से t कैंसिल हो गया तो वन बचा, और ये t ऊपर जाएगा तो इसकी पावर माइनस वन हो जाएगी। अब t की पावर को चेक कर कीजिए, t की पावर क्या है? माइनस वन। क्या माइनस वन एक होल नंबर है? नहीं, तो यह बहुपद नहीं है। अगला है जीरो, जीरो बहुपद है? जी हाँ, अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि जीरो को हम क्या कहते हैं? शून्यक बहुपद, जीरो पोलिनोमियल कहते हैं, तो यह भी बहुपद है, पोलिनोमियल है। अगला है y की power one by two plus three y plus two, y की पावर को चेक कीजिए, एक बटा दो, क्या होल नंबर है? नहीं, तो यह बहुपद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर y की पावर कितनी है? एक बटा दो। स्वयं प्रयास कीजिए, सही पर सही और गलत पर क्लोज का निशान लगाइए। पहला है x square plus y plus तीन, एक चर वाला बहुपद है। वेरिएबल्स, एक चर होता है मतलब वन वेरिएबल। चेक कीजिए यहाँ पर वेरिएबल कितने हैं। पहला है x, दूसरा है y, तो ये तो दो पद वाला बहुपद, दो चर वाला बहुपद हो गया, तो ये क्रॉस है। बहुपद में पदों की संख्या ज़्यादा से ज़्यादा दो हो सकती है? जी नहीं, दो से ज़्यादा भी हो सकती है, तो ये बात गलत है। जीरो एक बहुपद है? जी हाँ, बिल्कुल, जीरो एक जीरो पोलिनोमियल कहलाता है। X plus one by x, इसकी, इसको हम लिख सकते हैं x प्लस एक्स की पावर माइनस एक, माइनस एक होल नंबर है? जी नहीं, होल नंबर होते हैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर, तो यह भी बहुपद नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसे क्रॉस कर दिया है। तो बच्चों, उम्मीद है आपको मेरी ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you, have a nice day.